पहली बार लोकसभा सांसद बनी टीएमसी की महुआ मोइत्रा का जलवा एक बार फिर लोकसभा में नजर आया। आज लोकसभा में गैर कानूनी गतिविधियाँ रोकथाम संशोधन विधेयक पर बोलते समय उन्होंने सरकार पर जोरदार निशाना साधा। उन्होंने शेरो शायरी के जरिए सरकार को बताया कि वो गलत रास्ते पर चल रही है। महुआ ने सरकार पर आरोप लगाया कि ट्रॉल आर्मी विपक्षी नेताओं को निशाना बना रही है। उन्होंने कहा कि इस सदन में भी बार बार इसका अनुभव होता है। जब भी हम राष्ट्रीय सुरक्षा पर सरकार की नीतियों का विरोध करते हैं तो हमें देशद्रोही बताया जाता है। उन्होंने व्यंग भरे लहजे में कहा, अगर बीजेपी के साथ हो तो भगवान और ना हो तो शैतान। उनके इन बयानों पर सदन में हंगामा भी हुआ, लेकिन महुआ अपनी बात पर अड़ी रही। उन्होंने स्पीच के दौरान यगाना चंगेजी का शेर भी पढ़ा, सब तेरे सिवा काफ़िर, आखिर इसका मतलब क्या, सर फिरा दे इंसान का ऐसा खत्म ए मजहब क्या। महुआ ने कहा कि सरकार विरोधी बनकर भी भारत के हित में सोचा जा सकता है और इसमें कुछ भी गलत नहीं है। महुआ ने विधेयक के खिलाफ भी अपनी बात विस्तार से रखी। उन्होंने कहा कि इस विधेयक के दो प्रावधान खासे चिंताजनक है। उन्होंने कहा कि इस विधेयक में बिना उचित प्रक्रिया के किसी को भी आतंकवादी घोषित करने का प्रावधान है। साथ ही एनआईए बिना राज्य पुलिस को बताए किसी प्रदेश में छापे मार सकती है और गिरफ्तारियाँ कर सकती है। महुआ ने इन प्रावधानों को संघवाद, संविधान और लोगों के खिलाफ बताया। महुआ ने आखिर में भी अपनी बात राहत इंदौरी के एक शेर के साथ खत्म की, लगेगी आग तो आएँगे घर कई जद में, यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। लोकसभा में पहली बार दिए गए उनके भाषण की देश भर में चर्चा हुई थी।